Class 10th का मैथ्स का चैप्टर नंबर 12 जिसका नाम है Area Related to Circles, इस चैप्टर की Exercise 12.2 के question number 3 को डिस्कस करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। Exercise 12.2 का question number 3 सॉल्व करते हैं। The length of the minute hand of a clock is 14 centimetre. Find the area swept by the minute hand in 5 minutes. अब इस क्वेश्चन में पहले तो आपको ये बताया जा रहा है कि क्लॉक का जो मिनट हैंड है ना, उसके लेंथ है 14 सेंटीमीटर, और फिर आपसे ये पूछा जा रहा है कि जब ये वाला मिनट हैंड आगे की तरफ मूव करेगा तो 5 मिनट्स के अंदर कितना एरिया स्वीप कर लेगा, वो एरिया हमने फाइंड करना है। क्लॉक का ये वाला जो मिनट हैंड है इसकी लेंथ कितनी है, 14 सेंटीमीटर, और जब क्लॉक का मिनट हैंड आगे की तरफ मूव करेगा तो 5 मिनट्स के अंदर कितना एरिया स्वीप कर लेगा, वो एरिया हमने निकालना है। देखो क्लॉक के बारे में आपको ये तो पता है ना कि क्लॉक के अंदर टोटल 3 हैंड्स होते हैं, घड़ी के अंदर टोटल 3 अलग अलग सुइयां होती हैं। सबसे तेज चलने वाला होता है सेकंड्स हैंड, एक सेकंड्स को रिप्रेजेंट करता है, एक मिनट्स को रिप्रेजेंट करता है और एक आवर्स को रिप्रेजेंट करता है। जो सेकंड्स हैंड है ना वो सबसे तेज चलता होता है और उसे एक पूरा चक्कर लगाने के अंदर सिर्फ 60 सेकंड्स मतलब 1 मिनट का टाइम लगता है। उसके बाद है मिनट्स हैंड, जो मिनट्स हैंड है उसे एक पूरा चक्कर लगाने के अंदर 60 मिनट्स मतलब 1 आवर का टाइम लगता होता है। और सबसे धीरे चलता होता है आवर हैंड, जो आवर्स को रिप्रेजेंट करता है ना वो सबसे धीरे चलता है, उसे एक पूरा चक्कर लगाने के अंदर 12 आवर्स का टाइम लगता है। फॉर एग्जाम्पल अभी अगर 4 बजे हैं तो दोबारा 4 बजने के अंदर टोटल 12 आवर्स लगेंगे। जो 4 के ऊपर जो हैंड है ना, जो आवर हैंड है, उसे दोबारा से 4 पे आने में टोटल 12 आवर्स का टाइम लगेगा। क्लॉक वाले क्वेश्चन के अंदर आपको ये क्लियर हो गया ना कि टोटल 3 हैंड्स होते हैं, एक सेकंड्स को रिप्रेजेंट करता है, एक मिनट्स को रिप्रेजेंट करता है और एक आवर्स को रिप्रेजेंट करता है। जो सेकंड्स वाला हैंड है वो एक राउंड कितनी देर में लगा लेता है, 60 सेकंड्स में, मतलब 1 मिनट में। जो मिनट्स वाला हैंड है उसे एक पूरा राउंड लगाने में कितना टाइम लगता है, 60 मिनट्स का टाइम लगता है, मतलब 1 आवर। जो मिनट्स वाला हैंड है जिसके ऊपर ये वाला क्वेश्चन बेस्ड है उसे एक रेवोल्यूशन के अंदर मतलब एक बार पूरा चक्कर लगाने में 60 मिनट्स का टाइम लगता होता है। और जो आवर हैंड होता है वो 12 आवर्स लेता है एक राउंड लगाने के अंदर। देखो हमने ये पूछा था, क्वेश्चन में ये पूछा गया था, नेक्स्ट फिगर से मैं बताता हूँ कि मिनट हैंड जब आगे की तरफ मूव करेगा तो 5 मिनट्स के अंदर ये कितने एरिया को कवर कर लेगा, वो वाला एरिया निकालना है हमने। पर एरिया निकालने के लिए आपको दो चीजें चाहिए होती हैं, एक तो रेडियस चाहिए होता है और दूसरा ये वाला एंगल चाहिए होता है। अब जो रेडियस है वो तो 14 सेंटीमीटर है, क्योंकि इसका जो लेंथ होगी वो ही रेडियस की तरह एक्ट करेगी, वो तो डायरेक्टली दे रखा है। ये वाला एंगल आपको निकालना पड़ेगा कि 5 मिनट्स के अंदर मिनट हैंड जब आगे की तरफ मूव करेगा तो कितना एंगल कवर करेगा। पहले हमने ये वाला एंगल निकालना है। अब ये देखो एंगल कैसे निकालना ना, उसे आप समझो।
आपको ये समझ में आ गया ना कि जो मिनट हैंड है rotates by 360 degree in one hour. जो मिनट हैंड है उसे एक बार पूरा चक्कर लगाने के अंदर, एक पूरा चक्कर लगाने का मतलब होता है 360 डिग्री की रोटेशन कंप्लीट करना। तो जो मिनट हैंड है rotates 360 degree in one hour, 360 degree मतलब एक पूरा चक्कर लगाने के अंदर उसे वन आवर लगता है। तो जो वन आवर है उसे 60 मिनट्स पे बोल सकते हैं ना, तो भी हमने मिनट्स में लिख दिया है। तो इसका मतलब है in 60 minutes angle covered by the minute hand is equal to 360 degree. 60 minutes के अंदर ये वाला जो मिनट हैंड है पूरा 360 डिग्री का एंगल कवर कर लेगा। अब 60 मिनट्स में अगर 360 डिग्री कवर करता है तो 1 मिनट में कितना कवर करेगा पहले वो निकाल लेते हैं। यूनिटरी मेथड को यूज कर रहे हैं। तो in 1 minute angle covered will be equal to 360 upon 60। ये वाला जो 60 है ना उससे आप इस तरफ लेके आओ, डिवाइड कर दो, दोनों को डिवाइड करके 6 डिग्री आता है। इसका मतलब एक मिनट के अंदर 6 डिग्री का एंगल कवर होता है। हर 1 मिनट के अंदर ये वाला जो मिनट हैंड है ना वो आगे की तरफ मूव करके 6 डिग्री का एंगल कवर कर लेगा। अगर एक मिनट के अंदर 6 डिग्री का एंगल कवर होता है तो 5 मिनट्स के अंदर कितना एंगल कवर हो जाएगा, 6 multiply by 5 is equal to 30 degree. तो सबसे पहली चीज हमें ये एंगल ही निकालना था। 1 मिनट में 6 डिग्री का एंगल कवर होता है तो 5 मिनट्स के अंदर 6 मल्टीप्लाई बाय 5 30 डिग्री का एंगल कवर होगा। ये क्लियर हुआ, 30 आ गया, बस उसके बाद तो आसान है। उसके बाद फिगर के अंदर भी आप मिनट हैंड को आगे ले आओ और यहाँ पे 30 डिग्री शो कर देना। अब ये वाला जो सेक्टर बन गया ना, हमने इस सेक्टर का एरिया ही निकालना है और एरिया निकालने के लिए हमें रेडियस चाहिए होता है, वो दे रखा है 14 सेंटीमीटर। दूसरा हमें एंगल चाहिए होता है, अब तो हमें एंगल भी पता चल गया, एंगल 30 डिग्री यूज करना है। तो area swept by minute hand in 5 minutes, तो एरिया ऑफ सेक्टर का फॉर्मूला यूज करेंगे। सेक्टर के एरिया का फॉर्मूला होता है theta by 360 into pi r square. Area of sector होता है theta by 360 into pi r square. अब वैल्यूज पुट करते हैं। एंगल हमारा 30 डिग्री है तो थीटा की जगह पे 30 पुट करना है। 360 का 360 एज इट इज, पाई की वैल्यू 22/7 होती है, रेडियस 14 है, दो बार इससे लिखा है क्योंकि ऊपर स्क्वायर है ना। बस आगे सिंप्लीफाई करना है इसको। पहले तो आप 0 से 0 कैंसिल आउट कर दो, फिर 3 से 36 को डिवाइड करोगे तो ये 1/12 रह जाता है। ये 22 का 22 एज इट इज रहेगा। ये वाला जो 14 है ना वो 7 से डिवाइड कर दो, 7 से 14 को डिवाइड करेंगे तो भी यहाँ पे सिर्फ 2 बचा है और ये वाला 14 एज इट इज। इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं। सिंप्लीफाई करने के बाद 154/3 आ जाता है। तो पूरी कैलकुलेशन जब हो जाएगी ना तो लास्ट में आपने यूनिट जरूर लगाना है, सेंटीमीटर स्क्वायर एरिया है ना, तब यहाँ पे सेंटीमीटर स्क्वायर आएगा। तो 154/3 this is the answer.